नमस्कार दोस्तों, आज का हमारा जो टॉपिक है फंडामेंटल राइट है, जो कि बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। इससे पहले कि हम लोग ने लक्ष्मीकांत के छः चैप्टर को डिस्कस कर चुके हैं। आज जो हमारा टॉपिक है वो फंडामेंटल राइट है, ठीक है। तो फंडामेंटल राइट हम लोग स्टार्ट करते हैं कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट को बेस बना के। जैसा कि आप देख रहे हो फंडामेंटल राइट जो है आपका वो आपका कवर करता है, आप यहाँ पे देखोगे पार्ट थ्री को कवर करता है। किसको कवर करता है? पार्ट थ्री को कवर करता है। और इसमें जो आपके आर्टिकल हैं वो 12 से 35 तक आते हैं। कितने आते हैं? 12 से 35 तक आते हैं, ठीक है। तो अगर हम यहाँ पे थोड़ा सा डिटेल में डिस्कस करते हैं, ये हमारे देश का जो कॉन्स्टिट्यूशन है यानी कि पार्ट थर्ड और आर्टिकल 12 से 35, यह हमारे देश के फंडामेंटल राइट्स के बारे में बताता है। जो कि इसका जो कॉन्सेप्ट है अगर हम लोग थोड़ा सा डिटेल में डिस्कस करते हैं तो वो कहाँ से लिया गया है? यूएसए से लिया गया है, ठीक है। अब जो अपने आप में ये एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक है, जो part third of the constitution है rightly described as a Magna Carta of India कहा गया है, ठीक है। और it contain a very long comprehensive list justiciable fundamental right. देखिए ये आपको बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट समझना पड़ेगा क्योंकि ये क्या है, जस्टिफाइबल है। देखिए जस्टिफाइबल का मतलब क्या होता है, ये अगर आपका फंडामेंटल राइट अगर किसी भी कीमत में वायलेट होता है तो आप कहाँ पे जा सकते हो, सुप्रीम कोर्ट में जा सकते हो, ठीक है। तो ये बात आपको थोड़ा सा ध्यान रखनी है। इनफैक्ट फंडामेंटल राइट जो होता है, our constitution are more elaborate than those found in the constitution of any other country in the world including the USA, ठीक है। तो फंडामेंटल राइट जो है ये गारंटी देता है, ठीक है, by the constitution to all the person without any discrimination. हमारे जो फंडामेंटल राइट हैं इस बात का ध्यान रखता है कि किसी भी व्यक्ति के साथ किसी भी लेवल में पार्शियलिटी नहीं होनी चाहिए। They uphold the equality of all individual, the dignity of individual, larger public interest and unity of the nation. Fundamental right are meant for promoting the ideal political democracy. देखिए अब यहाँ पे आपको ये जो शब्द है उसको समझना पड़ेगा। यहाँ पे एक आइडियल ऑफ पॉलिटिकल डेमोक्रेसी शब्द की बात की गई है, यानी कि अगर हम थोड़ा सा ध्यान से समझते हैं, जो हमारे मूल अधिकार हैं यानी जो हमारे फंडामेंटल राइट हैं, ये कहीं ना कहीं एक राजनीतिक लोकतंत्र के आदर्शों को उन्नति से है। यानी कि हमारे देश में एक तरीके से कह सकते हो पॉलिटिकल डेमोक्रेसी को इस हिसाब से मेंटेन करता है, ठीक है, कि संविधान द्वारा बिना किसी भेदभाव के हर व्यक्ति के लिए मूल अधिकारों के संबंध में गारंटी दी गई है और इसमें प्रत्येक व्यक्ति के लिए समानता, सम्मान, राष्ट्रहित और राष्ट्रीय एकता को समाहित किया गया है। जैसा कि आप इस लाइन में देख सकते हो, बहुत आसानी से एक एक चीज़ लिखी हुई है, ठीक है, इंडिविजुअल, ठीक है, larger public interest and unity of the nation. तो यहाँ पे अगर आप देखते हो कि जो फंडामेंटल सॉरी जो पॉलिटिकल डेमोक्रेसी है, ये अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट रोल अदा करती है। यह अधिकार देश में व्यवस्था बनाए रखने और राज्य के कठोर नियमों के खिलाफ नागरिकों की आज़ादी की सुरक्षा करते हैं, ठीक है। और ये जो हमारे ये लेजिस्लेटिव असेंबली है कि कानून के क्रियान्वयन पर भी तानाशाही के मर्यादित करते हैं कि बहुत ही ज़्यादा हमारे देश में कानून थोपे नहीं जाएंगे, ठीक है, इस तरीके की चीज़ें बनाई गई हैं, ठीक है। तो आप यहाँ पे अगर थोड़ा सा ध्यान दोगे, they prevent the establishment of an authoritarian and despotic rule in the country, protected the liberties and the freedom of the people against the invasion by the state. They operate as a limitation on a tyranny of the executive and the arbitrary law of the legislature. In short, they aim at establishing a government of law, not of man. देखिए यहाँ पे कह रहे हैं साफ साफ कि हमारे देश में जो कानून बनाए जा रहे हैं वो जनता के हित के लिए हैं, ना कि जनता के ऊपर थोपे जा रहे हैं, ठीक है। तो एक तरीके से कह सकते हैं कि जो फंडामेंटल राइट है are named so because they are guaranteed and protected by the constitution. ये हमें जो फंडामेंटल राइट है ये हमें गारंटी देते हैं, साथ साथ प्रोटेक्ट करता है कॉन्स्टिट्यूशन को, ठीक है, which is the fundamental law of the hand, ठीक है। तो आपको ये चीज़ ध्यान रखना है कि हमारे जितने भी फंडामेंटल राइट हैं, यह नाम इसलिए दिया गया है क्योंकि ये हमें संविधान द्वारा गारंटी एवं सुरक्षा प्रदान किया गया है यहाँ पे, ठीक है, जो राष्ट्र को कानून का मूल सिद्धांत है। और मूल इसलिए भी है क्योंकि ये व्यक्ति के एक तरीके से चौतरफा, चौतरफा मतलब समझते हैं आप बच्चों तो बहुत अच्छे समझ में आएगा, ठीक है, मतलब हर तरीके से विकास करता है, ठीक है। कैसे विकास करता है, चाहे वो आपका बौद्धिक हो, ठीक है, या आपका एक तरीके से कह सकते हो मॉरल हो, ठीक है। तो आपको यहाँ पे ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। देखिए ये जो कॉन्सेप्ट है, जैसे कि मटेरियल लिखा हुआ है, इंटेलेक्चुअल लिखा हुआ है, मोरल है, स्पिरिचुअल है, ये क्या करता है, चारों तरफ से बौद्धिक विकास करता है और अराउंड ऑल राउंड डेवलपमेंट कहा जाता है इसको, ठीक है। तो ऑल राउंड जो डेवलपमेंट है उसी के बारे पे हम बात कर रहे हैं। तो यहाँ पे हम लोग डिस्कस करेंगे। देखिए हमारे जो पहले फंडामेंटल राइट थे वो सेवन हुआ करते थे, अभी क्या हो गए, सिक्स हो गए हैं। तो एक एक करके डिस्कस करते हैं। जैसे राइट टू इक्वालिटी है, आर्टिकल फोर्टीन से एटीन के बारे में बताया गया है, ठीक है, आप यहाँ पे देख सकते हो, ठीक है। उसके बाद है ना आपका राइट टू फ्रीडम हो गया, ठीक है, राइट अगेंस्ट exploitation हो गया, ठीक है, right to freedom of religion हो गया, कल्चरल एंड एजुकेशन राइट हो गया, राइट टू प्रॉपर्टी हो गया, राइट टू कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडी हो गया। तो आप यहाँ पे देख सकते हो अलग-अलग तरीके से फंडामेंटल राइट्स आप यहाँ दे सकते हैं और इनके जो आर्टिकल है वो भी अपने आप में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट अदा करते हैं, ठीक है।
तो however the right to property was deleted from the list of the fundamental right by forty fourth amendment. जैसा कि अभी मैंने आपको बताया कि जो आपका फंडामेंटल राइट है इसमें से है ना जो राइट टू प्रॉपर्टी का कॉन्सेप्ट है उसको फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट 1978 के द्वारा क्या कर दिया गया है, रिमूव कर दिया गया है। रिमूव क्या किया गया है, मतलब ये एक तरीके से फंडामेंटल राइट अब नहीं रह गया है, अब ये एक तरीके से क्या हो गया आपका लीगल राइट हो गया है। मेरी बात समझ में आ गई ना? पहले क्या होता था, फंडामेंटल राइट था, अब ये क्या हो गया, लीगल राइट हो गया, ठीक है। तो आपको ये ध्यान रखना, और इसको पार्ट थ्री से हटा के कहाँ पे डाल दिया गया, पार्ट ट्वेल्व में डाल दिया गया है, जो कि अपने आप में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो आप प्रेजेंट टाइम में आपसे कोई पूछेगा तो कितने फंडामेंटल राइट है, सिक्स फंडामेंटल राइट। अब देखिए ये इसकी कुछ इंपॉर्टेंट फीचर्स हैं, ठीक है। फीचर्स एक तरीके से कह सकते हो कुछ इंपॉर्टेंट कंटेंट हैं जो हम लोग डिस्कस करेंगे, क्योंकि ये अपने आप में इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट क्यों है इसके बारे में भी हम लोग चर्चा कर लेते हैं, ठीक है। तो सबसे पहला पॉइंट आप देख रहे होगे, Some of them are available only to the citizen while other are available to all person, whether citizen, foreigner or a legal person like corporation or companies. देखिए कुछ fundamental rights ऐसे हैं जो सिर्फ भारत के नागरिकों को ही दिए गए हैं, ठीक है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको यही समझना है, जबकि कुछ अन्य सभी व्यक्तियों के लिए उपलब्ध हैं, ठीक है। अच्छा, भारत के नागरिक का मतलब क्या होता है, जो भारत में जन्म लिए हैं, मेरी बात समझ में आए। लेकिन कुछ ऐसे व्यक्ति हैं जो भारत में नहीं है, सिर्फ भारत में रहते हैं, उनके लिए भी है। तो वो कौन-कौन है जिनके लिए सभी फंडामेंटल राइट लागू नहीं होते हैं, जैसे कोई विदेशी आ गया या कोई कानूनी प्रक्रिया उसके ऊपर चल रही है, ठीक है। तो आप यहाँ पे अगर देखोगे तो यहाँ पे साफ-साफ लिखा हुआ है वो फॉरेनर हो सकता है, लीगल पर्सन हो सकता है, कोई कॉरपोरेशन हो सकता है, ठीक है, और या कोई कंपनी हो सकती है, ठीक है। तो यह आपको एक पॉइंट समझ में आ गया होगा। अगला जो पॉइंट है आपका, they are not absolute but qualified, they are not absolute but qualified, the state can impose reasonable restriction on them. However, whether such restriction are reasonable or not is to be decided by the court. देखिए यहाँ पे क्या कहा गया है, ये असीमित नहीं है लेकिन एक वाद योग होते हैं। वाद योग का मतलब होता है कुछ कहा गया है, क्या कहा गया है कि राज्य पर उन पर, ठीक है, युक्त युक्त प्रतिबंध लगा सकता है। अगर सरकार यानी राज्य सरकार चाहेगी कि इन्होंने कुछ गलत किया है तो उनको पर कुछ रोक लगाया जा सकता है, कुछ कंट्रोल किया जा सकता है, ठीक है। तो वही कह रहे हैं the state can impose reasonable restriction on them, ठीक है। हालाँकि ये कारण उचित है या नहीं इसका निर्णय अदालत करती है। इस तरह से व्यक्तिगत अधिकारों एवं पूरे समाज के बीच संतुलन कायम करते हैं और यह संतुलन व्यक्तिगत स्वतंत्रता एवं सामाजिक नियंत्रण के बीच होता है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो ये लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है, whether such restriction are reasonable और not is to be decided by the court.
जो कि अभी मैंने आपको बहुत अच्छे से समझाया कि कोर्ट ही डिसाइड करेगी। They strike a balance between the right of the individual, those of the society as a whole, between individual liberty and the social control. ठीक है, तो आपको ये चीज़ आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गई होगी जो कि अभी मैंने आपको बताया है। ठीक है, अब इसी में अगर हम थर्ड पॉइंट के बारे में डिस्कस करते हैं, ऑल ऑफ देम अवेलेबल। देखिए जितने भी आपके जो राइट्स हैं, ठीक है, आप यहाँ पे देख सकते हो, all of them are available against, ठीक है, against arbitrary action of the state. However, some of them are also available against the action of private individual. देखिए यहाँ पे साफ-साफ कहा गया है कि कुछ मामलों को छोड़कर इनमें से ज़्यादातर जो अधिकार हैं वो राज्य के मनमाने रवैये के खिलाफ हैं। जैसे राज्य के खिलाफ कोई कार्यवाही या व्यक्ति के खिलाफ कार्यवाही, जब अधिकार राज्य कार्यवाही के खिलाफ हो या किसी व्यक्ति द्वारा इसका उल्लंघन हो रहा हो तो वे सर्व संवैधानिक उपाय नहीं बल्कि व्यक्तिगत प्रतिकार कहा जाता है। ठीक है, मतलब आप समझिए, all of them are available against the arbitrary action of the state. However, some of them are also available against the action of private individuals. ठीक है, तो यहाँ पे अगर आप ध्यान से समझोगे ना तो ये अधिकार जो है सरकार कुछ कुछ जगह पे है ना क्या करती है, मनमाने तरीके से कह सकते हो कि अगर सरकार देश के हित में कोई कार्य कर रही है तो वहाँ पे ये नहीं समझा जाएगा कि आपका फंडामेंटल राइट क्या है, वायलेट है। ठीक है, अब यहाँ पे थोड़ा सा और हम आगे इस लेक्चर को बढ़ाते हैं। Some of them are negative in character. ठीक है, इनमें से कुछ ऐसे होते हैं जो नेगेटिव कैरेक्टर के बताते हैं, जैसे राज्य के प्राधिकार को सीमित करने से संबंधित हैं। ठीक है, राज्य के प्राधिकार मतलब that is the place limitation on authority of the state, यानी राज्य की सीमा को निर्धारित करते थे कि इतना ही आप कर सकते हो, जबकि कुछ पॉजिटिव इम्पैक्ट होते हैं। ठीक है, तो कुछ पॉजिटिव होते हैं, conferring certain privileges on a person, और जैसे व्यक्तियों के लिए विशेष सुविधाओं का प्रावधान भी किया जाता है। ठीक है, they are justiciable allowing a person to move the court for their enforcement if and when they are violated. देखिए यहाँ पे साफ-साफ लिखा है कि व्यक्तियों को अदालत जाने की अनुमति देते हैं जब भी इसका उल्लंघन होता है। अगर किसी भी केस में आपका फंडामेंटल राइट वायलेट होता है तो you should go on court. ठीक है, तो आप कोर्ट आसानी से जा सकते हो। ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। उसके बाद बोले they are defended and guaranteed. ठीक है, they are defended and guaranteed by the Supreme Court, hence the aggrieved person can directly go to the Supreme Court. ठीक है, अगर आप यहाँ पे ध्यान से देखोगे ये पॉइंट अपने आप में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे कह रहे हैं जो हाई कोर्ट है, ठीक है, हाई कोर्ट है, ठीक है, वो स्टेट लेवल पे आता है, और जो सुप्रीम कोर्ट है वो सेंट्रल गवर्नमेंट में आता है। तो आपका अगर फंडामेंटल राइट कहीं पे भी वायलेट हो रहा है तो आप कहाँ जा सकते हो, सुप्रीम कोर्ट जा सकते हो। मेरी बात समझ में आ गई ना। और यह हो सकता है, मतलब ये ज़रूरी नहीं है कि आप जो हाई कोर्ट है, ठीक है, वहाँ पे अपील करो, डायरेक्टली आप जा सकते हो। तो यहाँ देखो आप लिखा हुआ है, वैसे जनरली ऐसा होता नहीं है, लेकिन अगर आप डायरेक्टली हाई सुप्रीम कोर्ट, क्यों सुप्रीम कोर्ट जो होता है वो हमारे फंडामेंटल राइट को क्या कर रहा है, प्रोटेक्ट कर रहा है। मेरी बात समझ रहे हो, आपको ये चीज़ ध्यान रखना है। उसी में अगर हम दूसरा पॉइंट इसमें डिस्कस करते हैं, अगला मतलब जो कि सेवन्थ पॉइंट है, ठीक है, तो यहाँ पे देखो लिखा हुआ they are not sacrosanct और परमानेंट। देखिए यहाँ पे साफ साफ लिखा है ये कोई परमानेंट नहीं है। The parliament can curtail और repeal them but only by a constitutional amendment act and not by ordinary act. देखिए इसमें हम कुछ ना कुछ चेंज कर सकते हैं, लेकिन वो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट होना चाहिए, कोई ऑर्डिनरी नहीं होना चाहिए। Moreover this can be done without affecting the basic structure of the constitution, और उससे हमारे कॉन्स्टिट्यूशन को कोई भी बेसिक स्ट्रक्चर प्रभावित नहीं होना चाहिए। The amenability of the fundamental right is explain, अभी हम लोग इसको चैप्टर 11 में बहुत अच्छे से डिस्कस करेंगे, ठीक है, बहुत ही ज़्यादा डिटेल में डिस्कस करेंगे। वहीं अगर हम इसी में अगला जो पॉइंट हमारा है ये भी अपने आप में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो यहाँ पे आप देखो साफ साफ क्या कह रहे हैं, they can be suspended during the operation of national emergency except the right guarantee by article 20 and 21। अगर देश में इमरजेंसी लगी हुई है तो आर्टिकल 20 और 21 को छोड़कर सभी क्या कर दिए जाते हैं, मतलब कैंसिल कर दिए जाते हैं कुछ समय के लिए, ठीक है। बट आगे क्या कहते हैं, Further, the sixth right guaranteed by Article 19 can be suspended only when emergency is declared on a ground of war or external aggression and not on the ground of armed rebellion. ठीक है, अब देखिए मैं इसको थोड़ा सा आपको डिटेल में समझाता हूँ। साफ-साफ क्या लिखा हुआ, जो आर्टिकल 19 है, ठीक है, इसमें आर्टिकल 19 के अंदर भी 6 पार्ट आते हैं। तो ये माना जाता है इनको तब हम कैंसिल कर सकते हैं जब युद्ध हो रहा हो या विदेशी आक्रमण हो रहा हो, ठीक है, के आधार पर यह माना जाता है कि देश में नेशनल इमरजेंसी, ठीक है, जो कि एक नेशनल इमरजेंसी है, ठीक है, की घोषणा कर दी जाएगी। और ये एक तरीके से क्या बताया था मैंने आपको कि इसमें वॉर और एक्सटर्नल एग्रेशन आ जाता है, ठीक है, यानी कि देश के अंदर एक आंतरिक जिसे कहा सकता है आपातकाल के आधार पर स्थगित नहीं किया जा सकता, ठीक है। जब अगर देश के अंदर अगर कोई दिक्कत है, ठीक है, हमारे देश में अगर कोई बात हो रही हो इंटरनल, तो उस केस में इसको हम अफेक्ट नहीं करेगा।
और ये जो राष्ट्रीय आपातकाल के दौरान मूल अधिकारों का निलंबन माना जाता है, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है, suspension of the fundamental right during the national emergency is explain. अभी चैप्टर 16 में वैसे तो एक पूरा चैप्टर है जिस पर हम इस पर चर्चा करेंगे, अभी तो खाली आपको ये ध्यान रखना है इमरजेंसी जब होती है तो आर्टिकल 20 और 21 जो होता है इसको छोड़कर सभी क्या कर दिए जाते हैं, क्या खारिज कर दिए जाते हैं, ठीक है। और आर्टिकल जो 19 है और इसमें 6 जो आपके है ना मतलब बेसिक पार्ट आ जाती है, इनको भी क्या कर दिया गया, स्थगित किया जा सकता है, ठीक है। तो इनके बारे में हम और डिटेल में आगे चर्चा करेंगे, ठीक है। तो यहाँ तक आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा, ठीक है। अब इसी में हम अगला जो हमारा पॉइंट है जिसमें बताया गया है, कह रहे हैं कि their scope of operation is limited by the article 31 A. अब देखिए यहाँ पे क्या कह रहे हैं कि अभी मैंने बताया कि जो हमारी जो संपत्ति का अधिग्रहण है इसको क्या कर दिया, लिमिटेड कर दिया गया। Saving of law providing for acquisition of the state. Article 31 B validation of the certain act and regulation included in a nine schedule and article 31 C saving of law giving effect to a certain directive principles, ठीक है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो कुछ अलग-अलग लेवल पे क्या किया जा रहा है, इनके प्रिंसिपल्स को कैरी ऑन किया जा रहा है, ठीक है। तो ये आपको थोड़ा सा ध्यान रख के चलना है। अब इसी में अगर हम थोड़ा सा अगला पॉइंट जो हमारा है, ठीक है, अगला पॉइंट हमारा बता रहे हैं कि देयर टेंथ वाला जो पॉइंट है, their application to the member of arm force, paramilitary forces, police forces, intelligence agency and analogous services can be restricted और abrogated by the parliament, article 30। देखिए आर्टिकल जो इसमें बताया गया है, जैसा कि मैंने बताया है कि ऐसी सेवाओं से संबंधित सेवाओं के क्रियान्वयन पर संसद प्रतिबंध या पर आरोपित कर सकती है, ठीक है, मतलब उस पर रोक लगा सकती है। तो ये भी आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है। वहीं पे जो अगला पॉइंट है, their application can be restricted by the martial law is in force in any area. Martial law का मतलब मैंने कई बार आपको समझाया है, martial law means military rule जिसे कहते हैं, impose under the abnormal circumstances to restore order. Article 34, it is different from the imposition of national emergency. देखिए नेशनल इमरजेंसी का केस थोड़ा सा डिफरेंट माना जाता है। ये माना जाता है जो नेशनल इमरजेंसी है आपकी वो पूरे देश में लागू हो रही है, ठीक है, और जो आपका है ना जो मार्शल लॉ है ये किसी एक पर्टिकुलर प्लेस पे जहाँ पे अगर ये लगता है कि वहाँ पे है ना कुछ कंडीशन अनफेवरेबल है, तो ऐसे केसेस में क्या किया जाता है, हम वहाँ पे क्या लगाते हैं, मार्शल लॉ लगाते हैं कि एक पर्टिकुलर प्लेस में या सिचुएशन जब क्रिटिकल होती है तब ऐसा देखने को मिलता है, ठीक है। वहीं हम अगले पॉइंट पे अगर हम चर्चा करते हैं जो कि 12 है, ठीक है, तो आप यहाँ पे देखो most of them are directly enforceable, ठीक है, while a few of them can be enforce on the basis of law made for giving effect on them, ठीक है, effect to them. Such a law can be made only by the parliament and not by the state legislature, so that uniformity throughout the countries maintain article 35। तो आप यहाँ देख सकते हो इसमें ज़्यादातर जो अधिकार हैं वो अपने आप ही क्या हैं, स्वयं प्रवर्तित हैं, जबकि कुछ कानून की मदद से ही प्रभावी बनाए गए हैं। और ऐसा कानून देश की एकता के लिए संसद द्वारा बनाया जाता है, ना कि विधानमंडल, यानी कि विधानमंडल आप समझ सकते हो स्टेट लेजिस्लेटिव जिसे कहा जाता है, ताकि संपूर्ण देश में एक रूपता बनी रहे। और आर्टिकल 35 इसके बारे में बहुत डिटेल में डिस्कस करता है, स्टेट लेजिस्लेचर और ये सब के बारे में, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग ने ये देखा कि हमारे जो आर्टिकल 12 से लेकर 35 तक हैं, ठीक है, तो उनमें कैसे हमारे फंडामेंटल राइट्स को बताया गया। अब आर्टिकल जो 12 है इसमें हम चर्चा करेंगे और साथ साथ देखेंगे कि यहाँ पे डिफिनीशन ऑफ स्टेट के बारे में क्या बताता है आर्टिकल 12, ठीक है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो, ठीक है, जैसा कि मैंने बताया कि जो ये डिफिनीशन है स्टेट की, तो क्या बताते हैं, देखिए, the term state has been use different provision concerning the fundamental right, hence the article 12 has defined, ठीक है, define the term for the purpose of part third. According to it the state include the following. अब यहाँ क्या क्या चीज़ आती है, government and the parliament of India that is executive and legislative organ of the union of the government. देखिए यहाँ पे साफ साफ क्या बोल रहे हैं कि जो आपकी एग्जीक्यूटिव है और लेजिस्लेटिव है, ठीक है, ये जो दोनों पार्ट है वो है ना किसका पार्ट है, यूनियन गवर्नमेंट का है, ठीक है। तो आपको यहाँ पे ये चीज़ ध्यान रख के चलनी है, ठीक है। तो एक तरीके से ये कह सकते हो कि कार्यकारी एवं विधायी अंकों को संघीय सरकार में क्रियान्वित करने वाली सरकार और भारत की संसद की पार्लियामेंट एक ऐसी फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट होती है जिसमें हम किसी भी तरीके से स्टेट की पावर को बदल सकते हैं। हमारे पास ये अधिकार है उनकी टेरिटरी को लेके, उनकी टेरिटरी को कैसे चेंज कर सकते हैं, इसको लेके वो कानून थोड़ा सा बना सकते हैं। लेकिन है तो हमारे देश में फेडरल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट, ठीक है, तो ये भी आपको थोड़ा सा समझ के चलना है, ठीक है। तो वहीं दूसरे पॉइंट पर अगर हम चर्चा करते हैं, government and the legislature of the state that is executive and legislative organ of the state government. अब यहाँ पे देखिए जो राज्य सरकार के बारे में हम बात कर रहे हैं, ठीक है, तो यहाँ पे क्या होता है, राज्य सरकार अपने बेस पे काम करती है, ठीक है, और central government and the legislature of the state that is executive and the legislative organ of the state government. All local bodies, यहाँ पे देखिए ये पावर बता रहे हैं कि ये ना पावर क्या है, ठीक है, तो आपको ये चीज़ ध्यान रखना है। राज्य की हम लोग परिभाषा के बेस में बात कर रहे हैं कि कैसे all local authority that is municipalities, panchayat, district board, improvement trust etcetera. All other authority that is statutory और non statutory authority like L I C, O N G C, SAIL etcetera, इन सब की बात की गई है, ठीक है। State has been defined in a wider sense so as to include all its agency. It is the action of this agency that can be challenge in the court as violating the fundamental right. According to the Supreme Court, even a private body or an agency working as an instrument of the state falls within the meaning of the state under the Article 12। देखिए यहाँ पे हम लोग ने ये समझ लिया कि कैसे हमें एक राज्य के बारे में बताया गया है कि उसकी है ना क्या डिफिनीशन हो सकती है और कौन-कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो कहीं ना कहीं स्टेट को एक चुनौती के रूप में सामने लेके आती है, ठीक है। तो हम यहाँ पे कई रूप में इनके बारे में चर्चा कर चुके हैं, ठीक है। अब हम एक एक करके थोड़ा सा डिटेल में और पढ़ेंगे। Law inconsistent with a fundamental right, ठीक है। अब आर्टिकल हम 13 के बारे में चर्चा करेंगे जो अपने आप में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब देखिए आर्टिकल 13 के बारे में हम बात करते हैं तो यहाँ पे क्या बोलते हैं कि आर्टिकल 13 declare that all law that are inconsistent, ठीक है, यहाँ पे कह रहे हैं इनकंसिस्टेंट विथ और in a derogation of any of the fundamental right shall be void, ठीक है। अब यहाँ पे आपको ये समझना है कि अगर फंडामेंटल राइट में, ठीक है, उनका कोई भी अल्पीकरण वाली विधियाँ शून्य होंगी, दूसरे शब्दों में आप कह सकते हो कि इनकी न्यायिक समीक्षा, मतलब आप जो बेसिक स्ट्रक्चर है उसमें कोई चेंज नहीं कर सकते। अगर उसमें कोई चेंज होता वो आर्टिकल 368 में नहीं आएगा। ये माना जाता है आर्टिकल 368 भी क्या है, आर्टिकल 13 के अंदर आता है, और कहीं ना कहीं आपका फंडामेंटल राइट जो है वो वायलेट होगा, तो उसके केस में हम आर्टिकल 32 को मानेंगे वायलेशन में जा रहा है। वहीं अगर हाई कोर्ट में मानते हैं तो आर्टिकल 226 में जाता है, ठीक है। तो ये चीज़ साफ-साफ इसमें बताई गई है। तो अभी हम आर्टिकल 13 और डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो पहले कंसेप्ट को समझिए कि आर्टिकल 13 declare that all law that are inconsistent with or in a derogation of any of the fundamental rights shall be void. In other word, it expressly provide for the doctrine of judicial review. This power has been confirmed on a Supreme Court and the High Court that can be declare a law unconstitutional and invalid on a ground of contravention of any of the fundamental right. अब देखिए the term law in आर्टिकल 13 में बताए बारे, बारे में डिफाइन किया गया has been given a wide connotation so as to include the following, जैसे permanent law enacted by the parliament और द स्टेट लेजिस्लेचर। यहाँ पे परमानेंट लॉ क्या हो रहा है, इनेक्ट किए जा रहे हैं, ठीक है, इनेक्टेड बाय द पार्लियामेंट और स्टेट लेजिस्लेचर, ठीक है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो कि कैसे पार्लियामेंट के बेस पे यहाँ पे चेंज किए जा रहे हैं, ठीक है। अब उसी में अगर हम बात करते हैं temporary law like ordinance issued by the president और by the state government. Ordinance आप समझ रहे हो जब सरकार उसमें नहीं होती है तो जो गवर्नर होता है, ठीक है, या देश का प्रेसिडेंट होता है, वो क्या करते हैं एक स्पेशल लेवल पे एक्ट को जारी करते हैं, यानी लॉ बनाते हैं और बाद में उनको 6 मंथ के अंदर पेश भी करना होता है। Statutory instrument in the nature of delegated legislature जैसे executive legislature like order, by law, rule, regulation, notification, ये सब आ जाएगा। Non legislative source of law that is custom और uses having the force of law. तो यहाँ पे आपको ये चीज़ भी ध्यान रखनी है, ठीक है।
अब हम बात करें नॉट ओनली, ठीक है, not only as legislation but any of the above be challenged in a court as violating the fundamental right, hence can be declared as void. Article 13, अगर आप आर्टिकल 13 के बारे में बात करते हो, ठीक है, तो article 13 that a constitutional amendment is not a law hence can not be challenge. हाँ, अब देखिए सुप्रीम कोर्ट में केशवानंद भारती केस हमेशा से चर्चा का विषय बना हुआ है और ये 1973 में एक कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट इसमें हुआ था, ठीक है, तो हमेशा से ये चर्चा का विषय बनने का कारण रहा है, ठीक है। तो आप तो अभी हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे, जैसे केशवानंद भारती का तो एक अलग टॉपिक ही पूरा होगा जिस पे हम चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले हम लोग एक एक पॉइंट को डिस्कस करते हैं यहाँ पे। जैसे कि अगर हम यहाँ पे बात करते हैं, आप देख सकते हो राइट टू इक्वलिटी, ठीक है, राइट टू इक्वलिटी जो है वो आर्टिकल आपको 14 से लेके 18 तक कवर करता है, ठीक है। तो जो 14 से 18 है इसके अंदर भी सबसे पहले 14 वाले ए डिस्कस करते हैं, equality before law and equal protection of law, यानी कि यहाँ पे क्या कह रहे हैं कि कानून के समझ सबको बराबर समझा जाएगा, समझ में आ गया, चाहे आप अमीर हो या गरीब हो। वहीं आर्टिकल 15 के बारे में अगर हम बात करते हैं, prohibition of discrimination on ground, आपके साथ किसी भी तरीके रिलीजन, रेस, कास्ट, सेक्स और प्लेस ऑफ बर्थ के बीच में बिल्कुल भी डिस्क्रिमिनेशन नहीं समझा जाएगा। वहीं अगर आर्टिकल 16 के बारे में बात करते हैं, equality of opportunity in a matter of specific public employment, यानी कि नौकरी में भी किसी भी तरीके का भेदभाव नहीं किया जाएगा, आपको इक्वल ट्रीटमेंट दिया जाएगा। वहीं आर्टिकल 17 जो है abolition of untouchability and prohibition of its practices, ठीक है, छुआछूत जिसे कहा जाता है, ठीक है, या अस्पृश्यता बोलते हैं, ठीक है, अनटचेबल नेचर जिसे कहा जाता है, ये सब खत्म है। और जो भी एक, एक तरीके से कह सकते हैं महाराजा धीराज या जो बड़े-बड़े उपाधियां हैं, ठीक है, इनको ख़त्म करने की बात की गई थी, ठीक है, जो अपने आप में title, abolition of title except military and academic, बस इनको छोड़ के बाकी सबको रोका गया है, ठीक है। तो ये भी आपको ध्यान रखना, आर्टिकल 18 में कवर करता है। अब हम बात करेंगे राइट टू फ्रीडम, जो कि आर्टिकल ट्वेंटी नाइनटीन से लेके 22 तक आता है, ठीक है। तो जैसा कि अभी थोड़ी देर पहले भी मैंने बताया था कि आर्टिकल 19 जब नेशनल इमरजेंसी का केस था, तो जो प्रोटेक्शन ऑफ सिक्स राइट आता है regarding the freedom of speech and expression, assembly, association, movement, residence and profession, तो ये इसके अंदर छः पॉइंट आ जाते हैं जो अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट है। बाकी, बाकी अगर हम बात करते हैं protection, protection in respect of conviction of और ऑफेंस, ठीक है, एक तरीके से कह सकते हैं अपराधों के लिए दोष सिद्ध के संबंध में, यानी अगर आपके ऊपर अपराध साही आपके ऊपर जो क्राइम्स है या एक तरीके से कह सकते हो आप क्रिमिनल साबित नहीं होते हो, ठीक है, तो आप उसके बेस पे कार्रवाई कर सकते हो। साथ साथ protection of life and personal liberty के बारे में बात की गई है, राइट टू एलिमेंट्री एजुकेशन के बारे में बात की गई है। एलिमेंट्री एजुकेशन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आप मुझे कमेंट करके ये बताओ आर्टिकल ट्वेंटी वन ए कब ऐड हुआ है, that's a most important question, ठीक है। और वहीं पे अगर हम बात करते हैं protection against arrest and detention in a certain case, जो कि आर्टिकल ट्वेंटी टू में आ जाता है, यानी एक तरीके से कुछ केस में हम गिरफ्तारी से भी छुटकारा पा सकते हैं, तो ये आपको ध्यान रखना है। और ये आपका जो अगला पॉइंट है right to right against exploitation, ठीक है, तो यानी कि आपका साथ किसी भी तरीके का शोषण नहीं हो सकता, ठीक है। Prohibition of traffic in human being and force labour, यानी यहाँ पे बाल श्रम जो है उसको रोकने की बात की गई है, जो कि है ना जो छोटे चौदह साल से नीचे बच्चे। Prohibition of employment of children in factories, ठीक है, प्रोहिबिशन यानी कि एक तरीके से जो फैक्ट्री वगैरह है यहाँ पे बच्चों को काम करने पे रोक लगा दी गई थी, ठीक है। वहीं अगर हम आगे अगला टॉपिक जो डिस्कस कर रहे हैं वो है हमारा right to freedom of religion, जो कि आर्टिकल 25 से 28 तक कवर करता है। तो इसमें हमारे क्या बताया जाता है कि freedom of conscience and free profession practice and propagation of religion, आप किसी भी तरीके का कोई भी धर्म आसानी से अपना सकते हो, ठीक है। Freedom to manage religious affair, ठीक है, और साथ ही साथ कह रहे हैं कि आप धार्मिक कार्यों के प्रति स्वतंत्र हैं, आप कुछ भी कर सकते हैं, ठीक है, तो ये भी इम्पोर्टेंट है। Freedom from the payment of tax for promotion of any religion, ठीक है, आप किसी भी धर्म में अभिव्यक्ति के लिए करों के संग मतलब कर भी वगैरह इन सब पे आप इनकम वो कर सकते हो, ठीक है। साथ ही साथ फ्रीडम फ्रॉम अटेंडिंग, ठीक है, रिलीजियस इंस्ट्रक्शन और worship of certain educational institution, ठीक है, वर्शिप का मतलब पूजा पाठ कुछ भी कर सकते हो आप आर्टिकल ट्वेंटी एट में। वहीं आर्टिकल जो फाइव मतलब ट्वेंटी नाइन से थर्टी है, इसमें कल्चरल और एजुकेशनल राइट्स के बारे में बताया गया है, ठीक है। तो protection of language and script culture of minorities इसमें बताया गया है। Right to minorities to establish and administrate educational institution, तो ये अपने आप में बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, ठीक है। तो आप इसी में अगर हम बात करते हैं, ठीक है, तो ये जो हम लोग अभी चर्चा कर रहे थे इसमें जो लास्ट पॉइंट आपका रह गया है, जो कि अभी मैं आपको बता रहा था, ये राइट टू कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडी। इसमें क्या होता है, जब आपका फंडामेंटल राइट वायलेट हो जाता है तो आपके केस में छः रिट्स जारी होती हैं। कितनी रिट्स होती हैं? छः, ठीक है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो ये शब्द रिट्स बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है अपने आप में, ठीक है। तो ये जो रिट्स हैं ये कौन-कौन से रिट्स हैं इस पर भी हम चर्चा कर लेते हैं। जैसे हैबिस कॉर्पस हो गया, मैंडमस हो गया, प्रोहिबिशन हो गया, सेंचेरियो हो गया, क्यूवरेंटो हो गया, ठीक है। तो ये आपकी क्या है, रिट्स हैं, जिसके बेस पे है ना आपका आपका फंडामेंटल राइट वायलेट होता है तो आप सीधे कहाँ जा सकते हैं, सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं, ठीक है।
तो ये कॉन्सेप्ट आपको समझ में आ गया होगा बेहतर तरीके से, ठीक है। तो ये जो टेबल है ये आप बच्चों खुद से पढ़ सकते हो, जो मैंने अभी एक्सप्लेन किया उसी से रिलेटेड है पूरा कॉन्सेप्ट इसमें। और जैसा कि मैंने आपको बताया था, ठीक है, अब हम लोग एक एक करके डिस्कस करेंगे राइट टू इक्वलिटी, मतलब इस पूरे चैप्टर में हमको ये सब फंडामेंटल राइट से रिलेटेड पूरे कॉन्सेप्ट पढ़ना है अच्छे से, है ना। तो ये आपको ध्यान रखना है।